जर्ग ग्रूग गोर्खनात किसी भी तरह की शिद्धी मंत्र शिद्धी हो, तंत्र शिद्धी हो दिपावली की रात का हर तरह की शिद्धी में विशेश महतव है लेकिन किने कार्णों से अगर दिपावली की रात निकल जाए तो अगर आप कहीं भी और कभी भी कोई शादना का लाब दिपावली जैतने परभाव से उठाना चाहते हैं तो आप दीपक सिधी यानि की चिराग सिधी जरूर करें आप क्या करेंगे ध्यान से विधी को सुनने आप दिपावली से पहली शाम यानि जो सूरियास्त का समय होता है उस में पर एक मिट्टी की दीपक को गंगा जल से दोकर उसमें दीपक लगा दे यानि गी का लगाए या सर्सों के तेल का ये आपके निश्ठा पर है लेकिन दीपक लगा दे सारी रात दिपक चलता रहेगा दिपक के साथ में एक लोटा जल लखना बिलकुल ना भूले अगले दिपावली के दिन भी दिपक चलता रहेगा जैसी आपकी नियमित फुजा होती है वो करते रहे इसी दिपक के साथ अब दिपावली की शाम को यानि कि दिपावली की शाम को भी दिपक चालू रहेगा और दिपावली से अगले दिन शुबह तक दिपक चालू रहेगा ये चिराग जलता रहेगा दिपक को इस तरह से त्यार करें कि वो दिपावली के अगले सूरियोदा तक चलता रहें अगले सूरियोदे के दिन आप जो लोटा जल है वो किसी पोधे की जड़ में डाल दें और चिरा को संभाल कर रख लें क्योंकि इसमें दिपावलिय की वो संपून शक्ति उसके संपून योग आ चुके है अब आप कभी भी कोई भी मंत्र साधना करते हैं कोई दार में कनुष्ठान करते हैं उसमें सफलता सुनिस्चित है यानि कि सफलता आपको सथ पतिशत मिलेगी तो इस साधना के लिए जो कोई भी कॉंटेट करना चाहता है वो हम संपून कर सकता है जग गुरूप गौरकनार्ट